मैं।
ये दूसरी जगह जाइए थोड़ा।
और ये नेट करना पाप था। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू ऐसे गेम प्ले पे बजमी के, जहाँ पे दिल पे धक्का सा लग जाएगा। मतलब मेरे दिल पे तो धक्का लग गया था, लगभग अस्पताल जाना पड़ा मेरे को। हम्म। ठीक है, ये तो साफ़ बात है, फेंक रहा हूँ मैं, लेकिन आ रहे मज़ा ही आने वाला है आखिर तक। देखो एक तरफा एक तरफे गलत सीन है। फ़िलहाल के लिए तो ऊपर ही उतरे और उतरते ही लैग देख के आदमी पागल ही होता, लेकिन क्या ही कर सकता है, अब तो डेली का हो गया। इस लैग में भी दो तीन बंदे मैं लपेट चुका था अभी के लिए। और ये चौथा बंदा लपेटा भागने की कोशिश में था, बेटा कहाँ तक भागोगे, नहीं भाग पाओगे। चार किल चार किल मिल चुके हैं। यहाँ पे एक और बंदा पीछे बैठा है।
लोड कर रहा है साला डीपी
और ये वाले भैया डीपी रिलोड करके हमारे भाई की पेटी डालना चाह रहे थे, नहीं होने दिया। अरे ऐसे कैसे पिटने दूँगा। और इधर पे कोई और था, एक निहत्ता बंदा भी था इधर पे, बेचारा। ये बेचारा निहत्ता न जाने क्या सोच के यहाँ बैठा था। इसे लगा होगा मैं अच्छे दिल का आदमी हूँ, मैं छोड़ दूँगा इसे, बोलूँगा जाओ तुम जाओ, जी लो अपनी जिंदगी। अरे मेरे कद्दू की जिंदगी, मैंने बोला जिंदगी गई कद्दू लेने, मेरे को अपनी किल दे और निकल तू नीचे जाओ। जाते जाते अरे नंगा नहीं भेजा है, सकारिल भेजी है हाथ में, इतना बुरा भी नहीं हूँ मैं। खैर वो सब हटाओ, अभी मेन बिल्डिंग पे हम रस गेम प्ले कर देते हैं और यहाँ पे इतनी किल चोरी होंगी मैं क्या ही बताऊं।
गलियों में निकलता मतलब
अब जिसको मैंने नॉक किया उसकी पेटी राइट से किसी ने बाइसोन चला चला के डाल दी, किल चोरी हो गई।
कहाँ मारा ये तो पहले।
और जिसको मैंने वहां पे नॉक किया, जिसने किल चोरी करी थी, उसकी किल भी चोरी हो जाएगी। देखो मेरे पे अभी भी छह किल है और अभी भी छह किल ही रहेंगे।
अबे यहीं पे है।
नहीं यहाँ एक और है।
और ये जिसको मैंने नॉक किया, इसने मेरी दूसरी किल चोरी कर दी। कुल मिला के दो किल चोरी हो चुकी है और मैं कद्दू कुछ ना कर पा रहा हूं।
क्या आवाज़
और आगे से बंदा बैरल ले गया था, मेरे हेल्थ की ऐसी तैसी कर दी और मेरे को अभी पक्का भी नहीं पता वो गया किधर, शायद से लेफ्ट चला गया। फटाफट मैं हीलिंग लगाता हूँ और बढ़ता हूँ। अब ये बंदा सीधा ही पिट जाता है, मतलब सीधा ही पेटी डल गई, यानी कि भैया जी सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहे हैं। अरे बेटा ये सोलो स्क्वाड कहीं और खेलना, इस लॉबी में नहीं, ये ये गलत लॉबी में आ गए। क्या मतलब मैं पिटने वाला था अभी। खैर वो हटाओ, आठ किल हो चुके हैं अभी, आठ किल से क्या होगा, अरे और किल चाहिए। मैं ऐसे ही भटक रहा होता हूँ, सामने कुछ बंदे थे तो सही, गोलियां चल तो रही थी, लेकिन आखिर किधर, अभी वो किधर गए, यही सवाल है मेरे मन पे, मेरे दिल पे, दिमाग पे। शायद वो हटाओ, मेरे को दिख ही जाता है, ये देखो सामने बैठा है।
और नॉक करते ही पेटी डालने में टाइम नहीं लगाता इस बार। दो किल पहले ही चोरी हो चुकी है, जिसने किल चुराई उसको नॉक किया, उसकी किल किसी और ने चोरी कर दी। तो हाँ अभी किल चोरी से मैं वैसे ही तंग आ गया था, चोर बहुत है यहाँ पे, मैं भी बड़ा चोर हूँ वैसे, लेकिन कोई बात नहीं, खुद की किल चोरी हो दुख बहुत होता है। अब देखो सब कुछ खाली हो चुका था, मैंने बोला ये मजे करेंगे, नीचे जाएंगे, सबकी पेटी डाल दिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो हाँ ऐसे हम चौड़ में घूम रहे होते हैं और उतने में ही देखो ये,
ओ फक यहाँ बंदा है।
सही था।
और उतने में ही ये छुप के यहाँ पे चुपचाप से बैठा होता है, बिल्कुल सांस दबा के ऐसे सांस निकल जाए, इसकी पेटी डलनी थी। लेकिन हमारे भाई जैसे ही बाहर भगते हैं वो चलाता है यूएमपी। मैं आता हूँ बाहर एम फोर पकड़ के, मैंने बोला इसकी पिटाई लगेगी, कब से बैठा होगा यहाँ पे सांस दबा के, इसकी पिटाई लगाओ। अब वो सब हटाओ, ये, ये देखो ये हेल्थ की ऐसी तैसी हो गई। अच्छा ऊपर जाने के बाद और मैं वापस गिरने वाला था। कसम से इस मैच में मैंने पूरे पिटने के काम करे थे, जैसे तैसे मैं बच के ऊपर गया था। ऊपर जाके ए डब्ल्यू एम वगैरह लेके आ चुका हूँ। और यहाँ पे कुछ ग्लाइडर बाज लोग भी हैं, ग्लाइडर, ग्लाइडर लेके दिक्कत देते मेरे को। यहाँ पे देखो मेरे को ग्लाइडर की आवाज आती है, मैं करता हूँ सीट चेंज। अभी दबोचना पड़ेगा इस ग्लाइडर वाले को।
एक और गाड़ी आ रही है, एक और राइट राइट एक और गाड़ी आ रही है इधर।
राइट क्या होता है? हाथी एक डायरेक्शन।
वो देख राइट।
Watch out!
और काफी महंगी गाड़ी है,
आगे एक और एक और एक और।
लेकिन कितनी भी महंगी हो गाड़ी, दो बंदे में लपेट चुका हूं। अभी पेटी बनाने जाते हैं हम लोग।
मैं स्लैमिन दे रहा हूँ कूप को देख लेना तुम। डाल डाल सबकी पे डाल।
और यहाँ पे हमने तीनों की पेटी डाल दी। एक और गाड़ी गई थी बगल से, वो कूप आर भी लेके कोई भागा था, वो तो भाग लिया। उसने देखा ये जो महंगी गाड़ी वाले हैं इनकी तो बुरी तरह से पिटाई लग रही है, वो कूप अपनी रोकेगा उसकी भी लग जाएगी। वो कट लिया, वो नमस्ते करता है, वो भाग लिया यहाँ से।
ड्रॉ चाहिए।
काश रुक जाता, मेरे एक और किल मिल जाती, चार किल होते हैं यहाँ पे। खैर आता हूँ मैं वापस जाता हूँ ग्लाइडर वालों को ढूंढने के लिए। न जाने ये लोग कहाँ भाग गए, मेरे ख्याल से उड़ के चले गए होंगे कहीं और, ऐसा मेरे को लग रहा था। लेकिन उतने में ही जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता हूँ मेरे को फिर से ग्लाइडर की आवाज आती है। मैंने बोला इस बार तो मैं पक्का पकड़ूंगा। ये देखो इनके ग्लाइडर उड़ रहे हैं नीचे, रुक जाओ जरा।
नूब है यार। अबे एक और है दो बंदे थे दो बंदे थे।
क्या हो जाके
और ये मजाक नहीं, ये मजाक में मेरे को ले रहे हैं। अभी बगल से ये ग्लाइडर लेके गए, बच गए थे।
मरते इस गाड़ी
मैंने बोला ठीक है भागने दो। दोबारा से मेरे मुंह के सामने ग्लाइडर ले आए।
नहीं मरते
मैंने बोला ये कुछ ज्यादा ही हो गया, ये इनकी मस्ती कुछ ज्यादा ही चढ़ रही है, निकालो इनकी मस्ती। ग्लाइडर हवा में पड़ता है, ये अच्छा हुआ नीचे आके गिर के ना ठिले, कम से कम किल तो मिली। दोनों किल मैं उठा लेता हूँ, ग्लाइडर वालों की भी बजा दी है। मैं निकल रहा हूँ तो आगे सीट लगी है और बग्गी भी थी, बग्गी वाले भाग चुके हैं, हमको पीछा करना है।
और ये दे दिया बग्गी पे गोली। डैमेज बोलना तो पाप हो जाएगा क्योंकि एक भी गोली लगी नहीं थी, लेकिन आप गोली जरूर दे चुका हूँ। गोली दे दी बग्गी पे, बग्गी वाले रुक जाते सामने घर पे। अब देखो अभी सीधा नहीं ठोकने वाला मैं, दो ही बंदे आराम से पेल दूंगा, लेकिन थोड़ी स्नाइपिंग हो जाए। वैसे होती नहीं यहाँ पे, पहले ही बता देता हूँ। ये मिस हो गई गोली, बहुत ही बढ़िया। अब गोली मिस हो गई कोई बात नहीं, स्प्रे मिस नहीं किया तुम्हारे भाई ने। और ये दूसरा बंदा आ चुका है रिवाइव बाजी देने। मैं बोलता हूँ मेरे कद्दू का रिवाइव, ये डालता हूँ एक नेड, ये डाल दिया नेड, फट जाना चाहिए था, नहीं फटता। आग भी डाल दी, आग से तो कद्दू कुछ ना हुआ, वो भी बच गया। और ये भी नेड डाल चुके थे यहाँ पे। खैर अभी देखो मैं सीढ़ी पे था तो ये मेरी खुद की आग मेरे को रोक रही है, और ये रिवाइव चल रहा है बाहर पे, ये देखो बच गया।
नेड आ गया।
और ये बेचारे के हाथ में इसने अभी नेट डाला था, नेट डालते इसने रिवाइव दबाया होगा। भाई के हाथ में समोक था दूसरा, बंदूक की जगह समोक निकलता है, वो समोक ही फेंक देता है। अरे बेटा समोक फेंक के मेरे टकले पे मारोगे कि क्या कर रहे हो? बढ़िया ट्राई था वैसे। खैर कोई बात नहीं, इन दोनों की पेटी डाल दी, इतने में ही हम पे रस GAMEPLAY हो जाता है। ऐसी तैसी रस GAMEPLAY की मैं उल्टा रस करता हूँ इन पे। और यहाँ पे पाँव दिख रहे थे, पाँव पे मैंने डैमेज दिया हल्का सा। अब देखो पाँव का डैमेज ना बराबर रखो, उसे पता भी नहीं चलेगा क्या डैमेज हुआ है। तो हाँ अभी मेरे को निकलना पड़ेगा इधर से क्योंकि मामला खत्म है। आग वगैरह डालने का कोई फायदा नहीं क्योंकि वो भाग लिया। जोन के भी हम बाहर थे तो जो भी करना है फटाफट करना होगा। मैं इधर आता हूँ और ये क्या लेटा है, क्या लेटा है यहाँ। और ये वही बेशरम था जिसके मैंने पाँव पे गोली मारी, पाँव पे गोली खाते ही ये सांप बन गया। अरे बिल्कुल गजब खतरनाक ही बंदे हैं।
आ गया वो।
और ये हमारे भाई आ गए डीपी लेके। अभी इसके M4 बजाता हूँ, बहुत डीपी चला ली इनने। और रिलोड करो।
एक और आया।
फिर बाहर एक और है।
और इसी के साथ ये हम पे रस GAMEPLAY करने आए थे, इन पे उल्टा रस GAMEPLAY हो गया। ये तो गलत सीन हो गया, मतलब जो करने जा रहे थे वो खुद के साथ हो गया। कतई पेल दिया इन्हें हमने। खैर वो हटाओ, 25 किल हो चुके थे। मैं था इतनी चौड़ में, मैं क्या ही बताऊं। और ये चौड़ बहुत गलत होती है कभी-कभी। नहीं चौड़ पे होना मैं छोड़ूंगा नहीं, लेकिन हर बार मैं फंसता हूँ। इतनी चौड़ में था मैं, मैंने बोला गाड़ी रोकेंगे ओपन में, गाड़ी रुकेगी तो सिर्फ ओपन में जहां पे कोई कवर ना हो, नहीं तो मेरे को रोकनी ही नहीं है गाड़ी। और यही चौड़ के चलते मैं पिटने वाला हूँ यहाँ पे।
वो रहा मार।
पाँव में शायद से।
अब उस पे ओम है तो अरे क्या हो गया, मेरे पे, मेरे पे भी ओम है।
जा भाई। फेंक दे कुछ है तो। बैठ।
और यहाँ पे देखो सीन हो चुके हैं इंटेंस। मैं गया हूँ फंस, आगे पत्थर पे बंदा आ गया, ये न जाने कहाँ से आया। दूर पे किसी को नॉक दिया था एडब्ल्यूएम से, वो बच गया। मेरे पे एम टू फोर चल रही है पीछे घर से, मजाक से हटके हम चारों दिशाओं से घिरे पड़े हैं और बहुत ज्यादा बुरी तरह। और आगे पत्थर वाला बंदा हमें जीने नहीं देगा। पत्थर वाले बंदे के चलते बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि देखो जो पत्थर वाला है वही काम बिगाड़ सकता है। दूर वालों को तो फिर भी हम पेल देंगे, लेकिन ये दिक्कत दे सकता है बहुत।
वो।
Marked a location.
और जो मैंने बोला ही था वही होता है। ये पत्थर वाला हमारे भाई के न जाने कौन सी गन बजा देता है, बजाई जरूर है उसने। खैर अब देखो मेरे को कुछ करना पड़ेगा, यहाँ पे मेरे को अपनी नेट गॉड की शक्तियां चालू करनी होंगी, लेकिन इसी मैच में चालू तो बहुत दूर की बात है, अब नेट मेरे खुद के खुद के ऊपर फटने वाले हैं। देखो अभी क्या सीन होगा।
खेला वहाँ पर हट।
अब यहाँ पे एक नेट फेंका, कुछ ना हुआ, दूसरा फेंकने की तैयारी में होता हूं मैं,
आती दूसरी जगह जाइए थोड़ा।
और ये नेट करना पाप था।
Watch out!
और देखो मजाक से हटके मैं तो उम्मीद छोड़ चुका था, न जाने क्यों और कैसे हम लोग बच गए यहाँ पे, न जाने क्यों।
फिर मंगा रहा हूँ
और इसी के साथ हमारे भाई भी पिट जाते हैं। अब वो सब हटाओ, मैं ये नेट नहीं छोड़ना चाहता था, मेरे को पीछे से फटका पड़ता है, कोई बात नहीं, मैं एक नेट कैंसिल कर देता। नेट खुद ही हाथ से फिसल गया। कई बार होता है ये ग्लिच है क्या है मेरे को नहीं पता, कसम से मैंने नेट नहीं छोड़ा, मेरे से लिखवा के ले लो, नेट मैंने नहीं छोड़ा, छूट जाता है कभी कभार, कोई नहीं कहेगा मैं यहाँ बहाने दे रहा हूँ। और उसी नेट के चलते मैं गोल गोल घूमता हूँ और पिट गया था यहाँ पे। और देखो अभी तक मैंने ये जो पीछे हैं इनको नहीं देखा है, इनके चक्कर से बहुत गड़बड़ हुई है, घर वालों के देना ही पड़ेगा जो घर पे उनके। और यही नहीं, अरे अभी और देखो, और देखो हेडशॉट। तो हाँ यहाँ पे मैं अपना बदला ले चुका हूँ। पत्थर पे जो था वो तो आग से लिया, मतलब आग ने काम कर दिया था। पीछे घर पे नॉक, आगे पेड़ पे नॉक, और आगे जो पेड़ पे नॉक किया वहां पे किल चोरी करने के लिए कोई कहीं दूर से कुछ तो चला रहा होता है। हम्म।
और यहाँ पे पेड़ के पीछे की एक किल तो मैं निकाल लेता हूँ, लेकिन दूसरा बंदा कोई और पिल जाता है। वो हटा अभी बारी है घर पे। अब देखो घर पे घुसने के लिए करनी पड़ेगी तैयारी। ये हमको जाने नहीं देंगे, गाड़ी उठाई मैं टिल जाऊंगा, पैदल भागे हम टिल जाएंगे, सब टिल जाएंगे। तो करना ऐसा, देखो स्मोक बनाएंगे और सील्ड पे सील्ड, सारे क्रिस्टल से सील्ड वगैरह मंगा ली। क्रिस्टल मेरे पे अब भी है, लेकिन सील्ड सील्ड खत्म हो गई, दुकान पे बची ना। और
लग गई लग गई स्मोक में आ जा।
दूर से भी पड़ रही है यार।
और यहाँ पे देखो दूर से भी पड़ रही है, पास से भी पड़ रही है। मैं धीरे धीरे आगे बढ़ता हूँ और कसम से अगर देखो इस मैच में सील्ड ना होते बचना लगभग नामुमकिन हो गया था, जो उनके अंदर ही ना जा पाते हम। वैसे ये बग्गी थी, क्या पता कोशिश करते, लेकिन देखते क्या होता है। फिलहाल के लिए एक नॉक निकालना पड़ेगा और ये लो नॉक निकल गया। मैं बढ़ता हूं आगे और इसी सेकंड मैं समझ गया था कि हम लोग बच गए। वो बंदा नीचे से स्प्रे देता है, मैंने ऊपर नॉक निकाला है किसी को। आग उसने डाल रखी थी, सब कुछ उसने कर दिया, लेकिन हमें रोक ना पाया। अरे रस गेम प्ले करने आए हैं, रस गेम प्ले करके जाएंगे। और कसम से ये नेट भी बाहर फेंक गया। इस मैच में चल क्या रहा है? इस मैच में सबसे ज्यादा जरूरत थी नेट गॉड बाजी की, और इस मैच में ही सारे नेट धोखा दे रहे। मेरी नेट गॉड की शक्तियां लगता है कम हो गई। क्या मतलब मैं कभी नेट गॉड ही नहीं था। खैर वो हटा, अभी मेरे पे चार नेट और है। आओ देखिए क्या मैं कुछ उखाड़ पाता हूँ इन चार नेट से। एक डाला लेफ्ट कमरे पे, कद्दू कुछ ना हुआ, बर्बाद। दूसरा डालता हूँ इस कमरे पे, क्या इससे कुछ होगा? तो दूसरा नेट भी बर्बाद। अब मैं समझ गया था ये लोग यहीं सीढ़ी पे बैठे, ये है खतरनाक, इनको पता है कहाँ पे टीपीपी लेना है। मैं सीढ़ी पे नेट दे देता हूँ और कुछ नहीं होता उस नेट से। मैं भी ढीठ था, दूसरा नेट भी अरे यहीं डाल दो और हो गया काम, हो गया इस नेट से।
गया।
और आखिरकार जान में जान आई। आखिरकार कहां पे रुका था मैं, सिर्फ चौड़ में होने की वजह से ऐसा हुआ। चौड़ में था मैं, मैंने बोला गाड़ी ओपन में ही रोक के स्नाइपिंग करूंगा। ओपन में गाड़ी रोकी, हमको चार तरफ से घेर लिया। कसम से ओपन में रोकना खतरे से खाली नहीं। सील्ड मोड हट जाए भैया, ओपन में रुकना गुनाह हो जाएगा, पकड़ के पिटाई होती है चारों तरफ से। खैर वो हटा, अभी बाकी है तीन बंदे और तैयार हो जाओ क्योंकि दिल पे धक्का लगने वाला है। मजाक से हट के आगे जो सीन हुए क्या ही बताऊं। और मेरी बेवकूफ़ी देखो, अभी कुछ दिन पहले मैं रो रहा था, मेरे को जुकाम है और अभी आइसक्रीम पी के आया हूँ, जुकाम बढ़ ना जाए। खैर वो हटा, अभी देखते हैं, बेवकूफ़ी तो चलती रहेगी।
ये लगी हुई थी इसने अब भी लगाई जस्ट।
तो हमारे भाई पूछते कि उसने सीट लगाई थी पहले से या अभी लगाई उसने, तो जवाब है जैसी मेरी गोली उसके टकले पे पहुँचने वाली थी उनने सील डाल दी। मैं वही सोच रहा था ये ऊपर में क्या कर रहा है, पता चलता है सील लगा रहे थे भाई। खैर अब देखो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से होगा सब। हमको बस नॉक नहीं होना है, हमको पीक नहीं करना है, हम जोन पे घुस जाएँगे। कोई भी अगर पीक करता है हम टिल जाएँगे। और ये शुरुआत हो जाती है गड़बड़ की। हमारे भाई के टकले पे एडब्ल्यूएम पड़ गई। मैंने बोला ही था कि भैया गलत सीन हो जाएँगे, पीक मत करना। भैया जी स्प्रे दे रहे हैं, अभी टकले पे एडब्ल्यूएम खा के बैठे हैं। खैर देखो अभी किस्मत सही थी, ज्यादा टाइम हुआ नहीं था, अट्ठाईस सेकंड बाकी थे जोन में जाने के लिए। हम निकल लेते हैं, हम लोग जाते हैं राइट पे फ्लैंक मारने और भाई जी वहीं से आएँगे क्योंकि हम पे गाड़ी भी ना है टीम को ले जाने की। मैं उतरता हूँ इस ड्रॉप के बगल में।
वो सामने ही पेड़ के पीछे दो
डैमेज बहुत पड़ा है, इतना डैमेज एक आदमी को सुलाने के लिए काफी था, लेकिन वो आदमी नहीं सोता। अरे वो जगा हुआ है, वो जिंदा है, वो और जीना चाहता है। और देखो ये जो ड्रॉप है जिससे मैं कवर लेके बैठा हूँ, सबसे बड़ा दुश्मन मेरा जिंदगी का यही है। आखिर क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, आगे देखो अभी ड्रॉप पे सारी गोलियाँ मेरी एडब्ल्यूएम की लग जाएँगी।
ये हम पे शायद मंजू को तो हमारी शायद ना।
तो हाँ ये हेड पे रख के चलाई थी, पता चलता है गोली ड्रॉप पे लग गई। बहुत ही बढ़िया, मेरे को और बाहर निकल के गोली चलानी होगी तभी कुछ हो पाएगा। तो आखिरकार एक बंदा नॉक हो गया, दूसरा बंदा पेड़ के पीछे, तीसरा बंदा गायब है। अब ये कौन है और ये कहां से आया और ये कब से बैठा है हमारे पीछे? मेरे को दिल पे धक्का लग गया था कसम से, मजाक से हट के मेरे को लगा जो भी है तीसरा बंदा आगे कहीं होगा। अरे मेरे कद्दू का आगे ये पीछे से निकल रहा है जोन के बाहर से। मेरे दिल पे पड़ गया था धक्का। वो होते थे ना ससुराल विमल का वो सब जो नाटक आता था बचपन में, मेरे को देखना पड़ता था मजबूरी में, उसमें ऐसा दिखाते किसी ने कुछ बोला दिल पे धक्का लग जाए, बिल्कुल दिल पकड़ के आदमी गिरने को ही हो जाता है। मेरा यही हाल था। मैंने बोला ये कहां से आ गया, इसको कोई पेलो। हमारे भाई जो मेरे बगल में थे वो न जाने कहां पे गोली चल रही होती है, मतलब ये देखो, अरे भैया कौन से नशे में खेल रहे हो, कहां मार रहे हो गोली। लेकिन हाँ हमारे टीममेट बचा लेते हैं जैसे तैसे करके इस मामला संभल जाता है। बच गया, अरे दिक्कत हो गई थी, अभी अस्पताल जाना पड़ता। खैर आज की वीडियो इतना ही, जाते जाते वीडियो पे एक लाइक पेलना मत भूलना, यहाँ पे नए हो करो सब्सक्राइब। Bye bye.